Welcome to my YouTube channel. आज हम बनाएंगे dal tadka. Dal tadka बनाने के लिए आप एक कढ़ाई लीजिए, उसको थोड़ा गर्म करिए और तेल डाल लीजिए उनमें। मेरे पहले से रखा हुआ है तो गर्म हो गई मेरी कढ़ाई और मैंने तेल भी डाल रखा है। उसके बाद आप जीरे का तड़का मारेंगे इसमें, थोड़ी लाल मिर्ची सूखी हुई, उसके बाद लहसुन का तड़का मारेंगे, चॉप लहसुन कटी हुई। चॉप लहसुन जैसे हो जाएगा आप इसमें प्याज डालेंगे। प्याज डालने के बाद आप इसको थोड़ा सा भून लेंगे अच्छे से। मैं 5 से 6 लोगों के लिए dal tadka बना रहा हूँ, तो आप अपने हिसाब से थोड़ा कम भी डाल सकते हैं। जैसे हमारा प्याज भून जाएगा हम इसमें टमाटर डालेंगे और टमाटर को भी थोड़ा भून लेंगे। जब टमाटर हमारा थोड़ा भून जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक और फिर डालेंगे थोड़ी सी देगी मिर्ची। देगी मिर्ची डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी। हल्दी डालने के बाद हम इसको फिर दोबारा भूनने लग जाएंगे। उसके बाद थोड़ी सी इसमें कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे और फिर इसको मिला लेंगे हम। मिलाने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि जो टमाटर आपका थोड़ा कच्चा रह रखा है वो पक जाए। पकने के बाद जब इसमें थोड़े थोड़े उबाल आने लग जाएगी तो ये हमारा आप जो हमारा तड़का बना रखा था वो रेडी है। ठीक है, अब इसमें हम अरहर की दाल डालेंगे जो हमने 2 सीटी मार के पहले से रखी हुई है। अब इसमें हम डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद जब इसमें उबाल आएगी और ये फेना आता है जो जिसको हम झाग बोलते हैं, इसको हम हटा लेंगे। हटाने के बाद फिर से एक बार दाल को मिला लेंगे अच्छे से। दाल हमारी रेडी हो चुकी है। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा घी, 1 चम्मच। घी से इसमें बहुत अच्छा स्वाद आएगा। घी डालने के बाद थोड़ा इसको हम फिर से थोड़ा मिलाएंगे। मिलाने के बाद अब हमारा dal tadka रेडी है। हम इसमें थोड़ा धनिया डालेंगे। धनिया डालने के बाद हम इसको बंद कर देंगे बिल्कुल। बंद करने के बाद हम अब रेडी है हमारा। हम एक कटोरी में ले लेंगे। तो आप dal tadka को 2 तरीके से खा सकते हैं, चावल के साथ और रोटी के साथ भी। ठीक है, तो अब इसमें हम थोड़े सा धनिया की गार्निशिंग करेंगे। इसी तरह आप भी बनाइए अपने घर पे और खाइए। और लाइक एंड सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को और वीडियो के लिए। Thank you.